तो बाई जब भी छोले कुल्चे की बात होती है दिल्ली में सबसे पहले नाम आता जी लोटन के छोले कुल्चे काते हैं और कुछ लोग कहते हैं इसको खाया जाता है और छोड़ के लोगों की दिल्ली विरासत है विरासत नाम इन होगे If काम गो हमारों यहां पर 105 साल हो एक सो पांच साल जी अच्छा लेजंडरी हो गया अब कौन सी जन्रेशन आगी है हम मैं फोर हूं हमारे बच्चे पांच मी जन्रेशन आगी है बढ़ी दूर दूर से लोग आते हैं कम से कम 10-15 किलोमेटर दूर से लोग आते हैं आप खाने के लिए मैं भी 30 किलोमेटर चल गेने के पास आगे हैं यह जो गिलास लेकर खड़े हैं लोग यह इस इसका इंतजार रहा है यह है इनका चने का सूप चना सूप इसकी इतनी जबरदस्ट दिवानगी है भाई यह देखो कि आप आप यह देखो क्या बात है कि अब यह एक प्लेट मारली भी लगा देना जैसा यह देखो सब्सक्राइब कर दो प्लेट के छोले हैं क्या बात है क्या प्लेट खाने के वाद तसल्ली होती है इस तर यह भी खड़े हुए टोकन लेके यह पहले जो हां सुरवात करी थी हां हां कि अच्छा जब निस्तों पीस में चटी से बार में तक हुआ था नहीं अच्छा तब हमारे लुटन जी जिन का नाम है परदादा थे हमारे आपके क्या लगते थे परदादा परदादा ठीक है इस नाम से उन्होंने स्कूल में आकर बात करी थी पहले अब मसाला का सखा हो चाहिए अब यह देखो जी यह देखो क्या बात है इस इन चैनेचर क्या वादा और आपके प्लेट त्यार हो के वाई यह एजी दिवान गी देखो जी लगा के खड़े होते हैं तुबे का टाई मैं देखो और संडे का दिन है यह दिखाता हूँ तो भाई ऐसी दिवाण गी इनके छोले कुल्चे की पाजी कहा रहे हैं रेगूलर काफी सालों से खा रहा लोग यहां से तो बाइब साथ किलोमेटर से वीड़ जी आते हैं मैं 30 किलोमेटर दूर से आया हूं वाई ऐसी दिवानी किये वाई सुबह नाये दोए बगार सीधा लोग यहां पर आता ही ब्रेकफास यहां करते हैं फिर उसके बाग घर जाते हैं यहां पर आते हैं दोते हैं उसके बाद अपने काम पर जाते हैं कि मखन वाले छोले और शौद चाहते हो तो बोलते हैं थोटी तो तो दो कि ऐसे ही नाम नहीं होता ऐसी रशनी होता किसी चीज़ का कुई क्वालिटी होती है कोई टेस्ट होता है सभी लोग दूर दूर से खाने के लिए आते हैं आप भी असली फूडी हो ना अच्छा ब्रेकवास्ट करना चाहते हो आप यहां पर आ सकते हो दरिया गंज में इन अच्छा क्ली गुडबाय, सची काला